श्रीमद् बालकी रामायण के सुंदरकांड के सत्ताईसवें सर्ग में त्रिजटा का स्वप्न, राक्षसों के विनाश और श्री रघुनाथ जी की विजय की शुभ सूचना। सीता ने जब ऐसी भयंकर बात कही, तब वे राक्षसियाँ क्रोध से अचेत सी हो गई और उनमें से कुछ उस दुरात्मा रावण से ये संवाद कहने के लिए चल दी। तत्पश्चात भयंकर दिखाई देने वाली वे राक्षसियाँ सीता के पास आकर पुनः एक ही प्रयोजन से संबंध रखने वाली कठोर बातें जो उनके लिए ही अनर्थकारणी थी कहने लगी। पापपूर्ण विचार रखने वाली अनार्य सीते, आज इसी समय ये सब राक्षसियाँ मौज के साथ तेरा ये मांस खाएँगी। उन दुष्ट निशाचरियों के साथ सीता को इस प्रकार डराई जाती देखकर बूढ़ी राक्षसी त्रिजटा, जो तत्काल सोकर उठी थी, उन सबसे कहने लगी, नीच निशाचरियों, तुम लोग अपने आप को ही खा जाओ। राजा जनक की प्यारी बेटी तथा महाराज दशरथ की प्रिय पुत्र वधु सीता जी को नहीं खा सकोगी। आज मैंने बड़ा भयंकर और रोमांचकारी स्वप्न देखा है, जो राक्षसों के विनाश और सीतापति के अभ्युदय की सूचना देने वाला है। त्रिजटा के ऐसा कहने पर वे सब राक्षसियाँ जो पहले क्रोध से मूर्छित हो रही थी, भयभीत हो उठी और त्रिजटा से इस प्रकार बोली, अरे बताओ तो सही, तुमने आज रात में ये कैसा स्वप्न देखा है? उन राक्षियों के मुख से निकली हुई ये बात सुनकर त्रिजटा ने उस समय वह स्वप्न संबंधी बात इस प्रकार कही। आज सपने में मैंने देखा कि आकाश में चलने वाली एक दिव्य शिबिका है। वे हाथी दांत की बनी हुई है, उसमें एक हज़ार घोड़े जुते हुए हैं और श्वेत पुष्पों की माला तथा श्वेत वस्त्र धारण किए स्वयं श्री रघुनाथ जी लक्ष्मण के साथ वो शिबिका पर चढ़कर यहाँ पधारे हैं। आज सपने में मैंने ये भी देखा है कि सीता श्वेत वस्त्र धारण किए श्वेत पर्वत के शिखर पर बैठी है और वह पर्वत समुद्र से घिरा हुआ है। वहाँ जैसे सूर्य देव से उसकी प्रभा मिलती है, उसी प्रकार सीता श्री रामचंद्र जी से मिली है। मैंने श्री रघुनाथ जी को फिर देखा, वे चार दांत वाले विशाल गजराज पर जब पर्वत के समान ऊँचा था, लक्ष्मण के साथ बैठे हुए बड़ी शोभा पा रहे हैं। तंत्र अपने तेज से सूर्य के समान प्रकाशित होते तथा श्वेत माला और श्वेत वस्त्र धारण किए वे दोनों भाई श्री राम और लक्ष्मण जानकी के पास आए। फिर उस पर्वत शिखर पर आकाश में ही खड़े हुए और पति द्वारा पकड़े गए उस हाथी के कंधे पर जानकी जी भी आ पहुँची। इसके बाद कमल नैनी सीता अपने पति के अंक से ऊपर को उछलकर चंद्रमा और सूर्य के पास पहुँच गई। वहाँ मैंने देखा मेरे अपने दोनों हाथों से चंद्रमा और सूर्य को पहुँच रही है।
उस पर हाथ फेर रही है। तत्पश्चात जिस पर वे दोनों राजकुमार और विशाल लोचना सीता जी विराजमान थी, वह महान गजराज लंका के ऊपर आकर खड़ा हो गया। फिर मैंने देखा कि आठ सफ़ेद बैलों से जुते हुए एक रथ पर आरूढ़ होकर कुछ कुलभूषण श्री रामचंद्र जी श्वेत पुष्पों की माला और वस्त्र धारण किए अपनी धर्मपत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ यहाँ पधारे हैं। इसके बाद दूसरी जगह मैंने देखा सत्य प्रक्रमी और बल विक्रमशाली पुरुषोत्तम भगवान श्री राम अपनी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ सूर्यतुल तेजस्वी दिव्य पुष्पक विमान पर आरूढ़ होकर उत्तर दिशा की ओर लक्ष्य करके यहाँ से प्रस्थित हुए हैं। इस प्रकार मैंने स्वप्न में भगवान विष्णु के समान पराक्रमी श्री राम का उनकी पत्नी सीता और भाई लक्ष्मण के साथ दर्शन किया। श्री रामचंद्र जी महातेजस्वी हैं। उन्हें देवता, असुर, राक्षस तथा दूसरे लोग भी कदापि जीत नहीं सकते। ठीक उसी तरह जैसे पापी मनुष्य स्वर्ग लोक पर विजय नहीं पा सकते। मैंने रावण को भी सपने में देखा था। वह मुंड मुडाए तेल से नहाकर लाल कपड़े पहने हुए मदरा पीकर मतवाला हो रहा था तथा करवीर के फूलों की माला पहने हुए था। इसी वेशभूषा में आज रावण पुष्पक विमान से पृथ्वी पर गिर पड़ा था। एक स्त्री उस मुंडित मस्तक रावण को कहीं खींचे लिए जा रही थी। उससे मैंने फिर देखा कि रावण ने काले कपड़े पहन रखे हैं। वे गधे जुते हुए रथ से यात्रा कर रहा है। लाल फूलों की माला और लाल चंदन से भूषित था। तेल पीता, हंसता और नाचता था। पागलों की तरह उसका चित्त भ्रांत और इंद्रियाँ व्याकुल थी। वे गधे पर सवार होकर शीघ्रतापूर्वक दक्षिण दिशा की ओर जा रहा था। तंत्र मैंने फिर देखा, राक्षस राज रावण गधे से नीचे भूमि पर गिर पड़ा है। उसका सिर नीचे की ओर है और पैर ऊपर की ओर है। तब वह भय से मोहित हो रहा है। फिर वह भय आतुर होकर घबरा कर सहसा उठा और मद से विहल होकर पागल के समान नंग धड़ंग वेश में बहुत से दुर्वचन गाली आदि बकता हुआ आगे बढ़ गया। सामने ही दुर्गंध युक्त दुस्सह और अंधकारपूर्ण और नरक तुल्य मल का पंख था। रावण उसी में घुसा और वहीं डूब गया।
तंत्र फिर देखा, रावण दक्षिण की ओर जा रहा है। उसने एक ऐसे तालाब में प्रवेश किया जिसमें कीचड़ का नाम ही नहीं था। वहाँ एक काले रंग की स्त्री है जिसके अंगों में कीचड़ लिपटी हुई है। वह युवती लाल वस्त्र पहने हुए है और रावण का गला बांधकर उसे दक्षिण दिशा की ओर खींच रही है। वहाँ महाबली कुंभकर्ण को भी मैंने इसी अवस्था में देखा है। रावण के सभी पुत्र भी मुंड मुंडाए और तेल में नहाए दिखाई दिए हैं। ये भी देखने में आया कि रावण सुअर पर, इंद्रजीत सूस पर और कुंभकर्ण ऊँट पर सवार होकर दक्षिण दिशा को गए हैं। राक्षसों में एकमात्र विभीषण ही ऐसे हैं जिन्हें मैंने वहाँ श्वेत छत्र लगाए, सफ़ेद माला पहने, श्वेत वस्त्र धारण किए तथा श्वेत चंदन और अंगरांग लगाए देखा है। उनके पास शंख ध्वनि हो रही थी, नगाड़े बजाए जा रहे थे। इनके गंभीर घोष के साथ ही नृत्य और गीत भी हो रहे थे, जो विभीषण की शोभा बढ़ा रहे थे। विभीषण वहाँ अपने चार मंत्रियों के साथ पर्वत के समान विशाल काय मेघ के समान गंभीर शब्द करने वाले तथा चार दांतों वाले दिव्य गजराज पर आरूढ़ होकर आकाश में खड़े थे। यह भी देखने में आया कि तेल पीने वाले तथा लाल माला और लाल वस्त्र धारण करने वाले राक्षसों का वहाँ बहुत बड़ा समाज जुटा हुआ है और एवं गीतों की वाद्यों की मधुर ध्वनि हो रही है। यह रमणीय लंकापुरी घोड़े, रथ और हाथियों सहित समुद्र में गिरी हुई देखी गई है। इसके बाहरी और भीतरी दरवाजे टूट गए हैं। मैंने स्वप्न देखा कि रावण द्वारा सुरक्षित लंकापुरी को श्री रामचंद्र जी का दूत बनकर आए हुए एक वेगशाली वानर ने जलाकर भस्म कर दिया है। राख से रुकी हुई लंका में सारी राक्षस रमनिया तेल पीकर मतवाली होकर बड़े ज़ोर ज़ोर से ठाका मारकर हंसती हैं। कुंभकर्ण आदि से समस्त राक्षस शिरोमणि वीर लाल कपड़े पहनकर गोबर के कुंड में घुस गए हैं। अतः तुम लोग हट जाओ और देखो कि किस तरह श्री रघुनाथ जी सीता को प्राप्त कर रहे हैं। वे बड़े अमरशील हैं। राक्षसों के साथ तुम सबको भी मार डालेंगे। जिन्होंने वनवास में भी उनका साथ दिया है, उन अपनी पतिव्रता भार्या और परम आदरणीय प्रीतमा सीता का इस तरह धमकाया और डराया जाना श्री रघुनाथ जी कदापि सहन नहीं करेंगे। अतः अब इस कठोर बातें सुनाना छोड़ो, क्योंकि इससे कोई लाभ नहीं है। अब तो मधुर वचन का ही प्रयोग करो। मुझे तो यही अच्छा लगता है कि हम लोग विधेय नंदिनी सीता से कृपा और क्षमा की याचना करें। जिसे दुखनी नारी के विषय में ऐसा स्वप्न देखा जाता है, वह बहुसंख्यक दुखों से छुटकारा पाकर परम उत्तम प्रिय वस्तु प्राप्त कर लेती है। राक्षसियों, मैं जानती हूँ तुम्हें कुछ और कहने या बोलने की इच्छा है, किंतु इससे क्या होगा? यद्यपि तुमने सीता को बहुत धमकाया है तो भी इनकी शरण में आकर इनसे अभय की याचना करो, क्योंकि श्री रघुनाथ जी की ओर से राक्षसों के लिए घोर भय उपस्थित हुआ है। राक्षसियों, जनक नंदिनी मिथिलेश कुमारी सीता केवल प्रणाम करने से ही प्रसन्न हो जाएगी। यही उस महान भय से तुम्हारी रक्षा करने में समर्थ है। इन विशाल लोचना सीता के अंगों में मुझे कोई सूक्ष्म से सूक्ष्म भी विपरीत लक्षण नहीं दिखाई देता, जिससे समझ जाए कि ये सदा कष्ट में ही रहेगी। मैं तो समझती हूँ कि इन्हें वर्तमान दुख प्राप्त हुआ है। वह ग्रहण के समय चंद्रमा पर पड़ी हुई छाया के समान थोड़ी ही देर का है, क्योंकि ये देवी सीता मुझे स्वप्न में विमान पर बैठी दिखाई दी है। अतः ये दुख भोगने के योग्य कदापि नहीं है। मुझे तो अब जानकी जी के अभीष्ट मनोरथ की सिद्धि उपस्थित दिखाई देती है। राक्षस राज रावण के विनाश और श्री रघुनाथ जी की विजय में अब अधिक विलंब नहीं है। कमल दल के समान इनका विशाल बायां नेत्र फड़कता दिखाई देता है। यह इस बात का सूचक है कि इन्हें शीघ्र ही अत्यंत प्रिय संवाद सुनने को मिलेगा। इन उदार हृदय विधेय राजकुमारी को एक बाई बां कुछ रोमांचित होकर सहसा कांपने लगी। यह भी शुभ शुभ का ही सूचक है। हाथी की सूंड के समान जो इनकी परम उत्तम बाई जांग है, वह भी कंपित होकर मानो ये सूचित कर रही है कि अब श्री रघुनाथ जी शीघ्र ही तुम्हारे सामने उपस्थित होंगे। देखो, सामने ये पक्षी शाखा के ऊपर अपने घोंसले में बैठकर बारंबार उत्तम सांत्वनापूर्ण मीठी बोली बोल रहा है। इसकी वाणी से सुस्वागतम की ध्वनि निकल रही है और इसके द्वार द्वारा ये हर्ष से भरकर मानो पुनः पुनः मंगल प्राप्ति की सूचना दे रहा है।
अथवा आने वाले प्रीतम की अगवानी के लिए प्रेरित कर रहा है। इस प्रकार पतिदेव की विजय के संवाद से हर्ष में भरी हुई लचीली सीता उन सबसे बोली, यदि तुम्हारी बात ठीक हुई तो मैं अवश्य ही तुम सबकी रक्षा करूँगी। पति के विरह के दुख से व्याकुल हुई सीता राक्षस राज रावण के उन अप्रिय वचनों को याद करके उसी तरह भयभीत होगी जैसे वन में सिंह के पंजे में पड़ी हुई कोई गजराज की बच्ची। राक्षियों के बीच में बैठकर उनके कठोर वचनों से बारंबार धमकाई और रावण द्वारा फटकारी गई। भीरु स्वभाव वाली सीता निर्जन एवं बीहड़ वन में अकेली छूटी हुई अल्पवयस्क बालिका के समान विलाप करने लगी। मैं बोली, संत जन लोक में ये बात ठीक ही कहते हैं कि बिना समय आए किसी की मृत्यु नहीं होती। तभी तो इस प्रकार धमकाई जाने पर भी मैं पुण्यहीना नारी क्षण भर भी जीवित रह पाती हूँ। मेरा ये हृदय सुख से रहित और अनेक प्रकार के दुखों से भरा होने पर भी निश्चय ही अत्यंत दृढ़ है, इसलिए वज्र के मारे हुए पर्वत शिखर की भांति आज इसके शस्त्रों टुकड़े नहीं हो जाते। मैं इस दुष्ट रावण के हाथ से मारी जाने वाली हूँ, इसलिए यहाँ आत्मघात करने से भी मुझे कोई दोष नहीं लग सकता। कुछ भी हो। जैसे द्विज किसी शूद्र को वेद मंत्र का उपदेश नहीं देता, उसी प्रकार मैं भी इस निशाचर को अपने हृदय का अनुराग नहीं दे सकती। लोकनाथ भगवान श्री राम के आने से पहले ही ये दुष्ट राक्षस राज निश्चय ही अपने तीखे शस्त्रों से मेरे अंगों के शीघ्र टुकड़े टुकड़े कर डालेगा। ठीक वैसे ही जैसे शल्य चिकित्सक किसी विशेष अवस्था में गर्भस्थ शिशु के टूक टूक कर देता है। अथवा जैसे इंद्र ने दिति के घर में स्थित होकर शिशु के उनचास टुकड़े कर डाले थे। मैं बड़ी दुखिया हूँ। दुख की बात है कि मेरे अवधि के ये दो महीने भी जल्दी ही समाप्त हो जाएँगे। राजा के कारागार में कैद हुए और रात्रि के अंत में फांसी की सजा पाने वाले अपराधी चोर की जो दशा होती है, वही मेरी भी है। हाँ राम, हाँ लक्ष्मण, हाँ सुमित्री, हाँ श्री राम जननी कौशल्य, आ मेरी माताओं। जिस प्रकार बमंडर में पड़ी हुई नौका महासागर में डूब जाती है, उसी प्रकार आज वह मंद भागनी सीता प्राण संकट की दशा में पड़ी हुई हूँ। निश्चय ही उस मृग रूपधारी जीव ने मेरे कारण उन दोनों वेगशाली राजकुमारों को मार डाला होगा।
जैसे दो श्रेष्ठ सिंह बिजली से मार दिए जाएँ, वही दशा उन दोनों भाइयों की हुई होगी। अवश्य उस समय काल ने ही मृग का रूप धारण करके मुझ मंद भागनी को लुभाया था, जिससे प्रभावित होकर मुझ मोड़ नारी ने उन दोनों आर्य पुत्रों श्री राम और लक्ष्मण को उनके पीछे भेज दिया था। हाँ सत्यव्रतधारी महाभाव श्री राम हाँ पूर्ण चंद्रमा के समान मनोहर मुख वाले रघुनंदन हाँ जीव जगत के हितेशी और प्रीतम आपको पता नहीं है कि मैं राक्षसों के हाथ से मारी जाने वाली हूँ। मेरी ये अन्य उपासना, क्षमा, भूमिशयन, धर्म संबंधी नियमों का पालन और प्रतिव्रत प्रायणा, वे सब के सब कृत घनों के प्रति किए हुए मनुष्यों के उपकार की भांति निष्फल हो गई। प्रभु, यदि मैं अत्यंत कृश और कांतिहीन होकर अपनी बिछड़ी, आपसे बिछड़ी ही रह गई तथा आपसे मिलने की आशा खो बैठी, तब तो मैंने जिसका जीवन भर आचरण किया है, वह धर्म मेरे लिए व्यर्थ हो गया। और ये एक पत्नी व्रत भी किसी काम नहीं आया। मैं तो समझती हूँ, आप नियम के अनुसार पिता की आज्ञा का पालन करके अपने व्रत को पूर्ण करने के पश्चात जब वन से लौटेंगे, तब निर्भय एवं सफल मनोरथ होकर विशाल नेत्रों वाली बहुत सी सुंदरियों के साथ विवाह करके उनके साथ रमन करेंगे। किंतु श्री राम, मैं तो केवल आपसे ही अनुराग रखती हूँ, मेरा हृदय चिरकाल तक आपसे ही बंधा रहेगा। मैं अपने विनाश के लिए ही आपसे प्रेम करती हूँ। अब तक मैंने तप पर व्रत आदि जो कुछ भी किया है, वे मेरे लिए व्यर्थ सिद्ध हुआ है। उस अभीष्ट फल को ना देने वाले धर्म का आचरण करके अब मुझे अपने प्राणों का परित्याग करना पड़ेगा। अतः मुझ मंद भागनी को धिक्कार है। मैं शीघ्र किसी तीखे शस्त्र अथवा विष से अपने प्राण त्याग दूँगी। परंतु इस राक्षस के यहाँ मुझे कोई विष या शस्त्र देने वाला भी नहीं है। शोक से संतप्त हुई सीता ने इस प्रकार बहुत कुछ विचार करके अपनी चोटी को पकड़कर निश्चय किया कि मैं शीघ्र ही इस चोटी से फांसी लगाकर यमलोक में पहुँच जाऊँगी। सीता जी के सभी अंग बड़े कोमल थे। वे उस अशोक वृक्ष के निकट उसकी शाखा पकड़कर खड़ी हो गई। इस प्रकार प्राण त्याग के लिए उद्यत होकर जब वे श्री राम, लक्ष्मण और अपने कुल के विषय में विचार करने लगी, उस समय शुभांगी सीता के समक्ष ऐसे बहुत से लोक प्रसिद्ध श्रेष्ठ शकुन प्रकट हुए, जो शोक की निवृत्ति करने वाले और उन्हें ढांढस बधाने वाले थे।
उन शकुनों का दर्शन और उनके शुभ फलों का अनुभव उन्हें पहले भी हो चुका था। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के सुंदर कांड में अट्ठाईसवां सर्ग पूर्ण हुआ। इस प्रकार अशोक वृक्ष के नीचे आने पर बहुत से शुभ शकुन प्रकट होकर उन व्यथित हृदय, सती साध्वी, हर्ष शून्य दीनचित तथा शुभ लक्षणा सीता का उसी तरह सेवन करने लगे, जैसे श्री संपन्न पुरुष के पास सेवा करने वाले लोग स्वयं पहुँच जाते हैं। उस समय सुंदर केशव वाली सीता का बाकी बरौनियों से घिरा हुआ परम मनोहर काला श्वेत और विशाल बाया नेत्र फड़कने लगा, जैसे मछली के आघात से लाल कमल हिलने लगा हो। साथ ही उनकी सुंदर प्रशंसित गोलाकार मोटी बहुमूल्य काले अग्रु और चंदन से चर्चित होने योग्य तथा परम उत्तम प्रीतम द्वारा चिरकाल से सेवित बाई भुजा भी तत्काल फड़क उठी। फिर उनकी परस्पर जुड़ी हुई दोनों जांघों में से एक बाई झांग जो गजराज की सूट के समान मोटी थी, बारंबार पकड़ फड़क कर मानो ये सूचना देने लगी कि भगवान श्री राम तुम्हारे सामने खड़े हैं। तत्पश्चात अनार के बीच की भांति सुंदर दांत मनोहर गात्र और अनुपम नेत्र वाली सीता का, जो वहाँ वृक्ष के नीचे खड़ी थी, सोने के समान रंग वाला किंचित मलिन रेशी पीताम्बर तनिक सा खिसक गया और भावी शुभ की सूचना देने लगा। इनसे तथा और भी अनेक शकुनों से जिनके द्वारा पहले भी मनोरथ सिद्धि का परिचय मिल चुका था, प्रेरित हुई सुंदर बहो वाली सीता उसी प्रकार हर्ष से खिल उठी, जैसे हवा और धूप से सूख कर नष्ट हुआ बीज वर्षा के जल से सिंचकर हरा हो गया हो। उनका बिंब फल के समान लाल होठों, सुंदर नेत्रों, मनोहर बोहों, रुचर केशों, बाकी बरोनियों तथा श्वेत उज्जल दांतों से शोभित मुख राहु के ग्रास से मुक्त हुआ चंद्रमा की भांति प्रकाशित होने लगा। उनका शोक जाता रहा, सारी थकावट दूर हो गई, मन का ताप शांत हो गया और हृदय हर्ष से खिल उठा। उस समय आर्या सीता शुक्ल पक्ष में उदित हुए शीत रश्मि चंद्रमा से शोभित रात्रि की भांति अपने मनोहर मुख से अद्भुत शोभा पाने लगी। इस प्रकार श्री वाल्मीकि निर्मित आर्ष रामायण आदि काव्य के सुंदर कांड में उनतीसवां सर्ग भी पूर्ण हुआ।